कि फालैंशल गेंज के लिए आज एक खास सिल्यूशन क्विक्फिक्स सिल्यूशन आपके लिए यह जो उपाई है आपको कृष्ण पक्ष में करना है यानि कि जब चंद्रमा घटता है पूर्ण माशी के बाद मादुर्गा के सामने कुछ रुपे और अपने बिजनस से जु और या कोई मिठाई फिर दुर्गा स्तोत्र और दुर्गा चालिसा का पार्ट करें और अपने बिजनस में ग्रोथ के लिए प्रातना करें प्रसाथ को नौ साल से कम एज वाली लड़कियों में बाट दे और रुपे और जो चीज आप ले गए थे उसको अपने काम में प् कभी कभी आपका बच्चा आपकी बात बिल्कुल नहीं मानता बहुत स्ताबन हो जाता है जिद्धी हो जाता है इसके कारण क्या है और उपाई जानकर बच्चे के साथ रिलेशन्शिप कैसे अच्छा करें यह जानेंगे बच्ची पेरेंस की प्रारिटीज नहीं समझते ज अपनी बात कहने से पहले बच्चे को पहले कुछ दिर नोटिस करें कि वो कर क्या रहा है फिर धीरे जीरे जो वो कर रहा है उसके बारे में बात करें फिर अपनी बात को रखें बच्चे को आपको वैसे ही मनाना पड़ेगा जैसे आपको अपने दिमाग को मनाना पड़ता जैसे जिस दिन जल्दी सोना हो तो दिमाग को कहना पड़ता है ना कि अरे सुबह की फ्लाइट है आज जल्दी सो जाओ नहीं तो सुबह नीन कैसे खुलेगी और माइंड आपकी आदतों को छोड़कर रिस्पॉंड करता है बिल्कुल इसी तरीके से बच्चे को बनाना होता ह पेरेंस बच्चों की आदत डाल देते हैं कि जब तक हम चिलाएंगे नहीं तब तक बच्चा बात सुनेगा नहीं अगर आपका बच्चा आपकी बात तभी सुनता है जब आप जोर से बोलते हैं तो इसका मतलब आपने उसको ऐसी आदत डाल दी है बच्चे को इस तरह से ना दे जब आप बहुत उससे दूर हो बच्चे के पास जाएं हलके से टच करें जैसे गाल पर टच किया बॉडी को टच किया कंदे पर हाथ रखा फिर उससे जो कहना चाहते हैं वो कहें इसके बाद उससे आई कॉन्टाक्ट करकर अपनी बात करें बच्चा आपकी बात कै चाहिए अगर आप कुछ ऐसा काम कर रहे हैं उसे छोड़कर करने के लिए आपको समय लगता हैं तो ऐसे में बच्चों को भी तो समय चाहिए बच्चे को एक बार अपनी बात कहें और वहां से हट जाएं पांच से साथ मिनट के बाद खुद को कनेक्ट करें फिर अपनी ब क्रौंग हो जाता है तो आपकी बात बिल्कुल नहीं सुनता इसलिए क्योंकि आपकी आदतों में कमी हैं ऐसा नहीं कि अप जानमूच के करते हैं एवेर्नेस नहीं है और बच्यों को समय दे बच्चों का दिमाग एक काम से दूसरे काम में शिफ्ट करने के लिए बड़ों में बच्चों की इस बात को समझे और उन्हें अपनी बात मानने के लिए थोड़ा समय दें कभी-कभी ना पेरंट से बच्चे अच्छा लगता है उसी तरीके से बच्चे को भी अपने बारे में बात करना अच्छा लगता है फिर जब आपको देखे कि बच्चा रिलाक्स हो रहा है तब उससे अपनी बात कहीं कर दो कर दो